आज की इस वीडियो में हम आपको Mechanical Engineering के जो 5th Semester के स्टूडेंट हैं उनके एक और स्पेशल सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे और सब्जेक्ट का नाम है आपका Production Technology। देखिए ये जो सब्जेक्ट है पूरा आपका थियरी बेस्ड है और यहाँ पर आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो किस चैप्टर से कहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाने हैं इन सब के बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। साथ ही साथ आपको हम 15 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं जिसे आपको पढ़ना है और एग्जाम में आपका 45 प्लस मार्क्स भी आना तय है। बस आप हमारी बातों को ध्यान से सुनिएगा कि हम बता क्या रहे हैं, कैसे क्वेश्चन को करना है, जो क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं उसमें भी आप लोग कैसे जीरो के बजाय दो या तीन नंबर पा सकेंगे। तो सब कुछ के बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। सो जितने भी स्टूडेंट अभी पहली बार हमारी चैनल पर आए हुए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही साथ हमारा जो ऑफिशियल ऐप है उसको गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड जरूर कर लें। आप लोग हमें Instagram, ट्विटर, फेसबुक और टेलीग्राम पर भी ज्वाइन जरूर करें। ओके स्टूडेंट, सो चलिए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करें जो आपका Production Technology है, इसमें आपके दो या तीन चैप्टर जो हैं वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जिसे आपको पढ़ना है और वहाँ से आपके लगभग थर्टी नंबर तो आ ही जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि लेथ मशीन। तो देखिए जो आपका लेथ मशीन है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पूछता है आपसे कि लेथ मशीन क्या होती है, इसके किन्हीं दस पार्टों का नाम लिखिए। डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था और जब हमने पिछली बार आपके जो, जो जो सीनियर थे उनको हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया था तो उन लोगों को बता रखा था कि आप ये सब क्वेश्चन पढ़कर जरूर जाइएगा एग्जाम में, और क्वेश्चन आया भी था। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि लेथ मशीन क्या होती है, इसके कितने टाइप्स होते हैं, कितने पार्ट्स होते हैं, इसमें कौन-कौन से आपके कटिंग टूल यूज किए जाते हैं। तो सबसे पहले बात जो पार्ट्स हैं इसको आप लोग जरूर पढ़िएगा। बार-बार क्वेश्चन रिपीट होता है कि लेथ मशीन के किन्हीं दस पार्टों का नाम लिखिए, तो आपको ये सब पूरा कंप्लीटली लिखना रहेगा। ओके स्टूडेंट, इसके बाद अगर हम बात करें आपके क्वेश्चन नंबर सेकंड की, तो कह रहा है कि आपका जो कैपस्टन लेथ और जो टैरेथ होता है ये क्या होता है। जो आपका कैपस्टन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पिछले साल पाँच नंबर में पूछा गया था और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। इस क्वेश्चन को भी अच्छे से जरूर पढ़ेगा। और यहीं पर पूछता है कि लेथ मशीन पर होने वाले विभिन्न प्रकार के जो ऑपरेशंस होते हैं, लेथ मशीन पर जो विभिन्न प्रकार की होने वाली संक्रियाएं हैं, जो मेथड हैं, वो कौन-कौन सी हैं। जैसे आप लोग फेसिंग प्रोसेस के बारे में जानते होंगे, ठीक है, आप लोग टेपरिंग के टेप टेपरिंग के बारे में जानते होंगे, ठीक है, तो टेपरिंग हो गया, फेसिंग हो गया, नर्लिंग हो गया, टर्निंग हो गया, ये सब आप लोग जानते होंगे। तो जितने भी मेथड हैं आप लोग पढ़ लीजिएगा, नाम एक बार पढ़ लीजिएगा, थोड़ा थोड़ा उसके बारे में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि कोई एक ऑपरेशन आपसे हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि पिछले साल की अगर बात करें तो आपका जो टेपर वाला प्रोसेस है कि किसी, किसी मशीन पे हम टेपर प्रोसेस कैसे करते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पिछले साल रिपीट हुआ था। ओके, तो ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग जरूर पढ़िएगा।
आगे अगर हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो आपका कह रहा है कि फीड एवं डेप्थ ऑफ कट से क्या समझते हैं। जो आपके कटिंग पैरामीटर है, ध्यान सुनिए, आपके जो कटिंग पैरामीटर हैं, ठीक है, कटिंग जो पैरामीटर है क्या होते हैं इसको समझाइए। साथ ही साथ आपका यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसको जरूर पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है कि शेपर या प्लेनर मशीन की जो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म होती है, मतलब इसका एक तरह से आप लोग इन्वर्जन टाइप से कैसे डिफाइन करेंगे। तो जो आपका शेपर या मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीन साल या लगातार पूछा गया, थ्री इयर्स आपका लगभग लगातार क्वेश्चन पूछा गया, पिछले साल भी पूछा गया, उसके एक साल पहले भी पूछा गया था, किसका, शेपर का पूछा गया था। तो आप यहाँ पे प्लेनर दोनों पढ़ लीजिएगा। एक बात और है, मान लीजिए आपने शेपर का पढ़ लिया और प्लेनर का नहीं पढ़ा और एग्जाम में आपका प्लेनर पूछ लिया, शेपर का आपने पढ़ा है, प्लेनर का नहीं पढ़ा है, ठीक है, लेकिन एग्जाम में प्लेनर पूछ लिया तो आप क्या करेंगे, आपका तो नंबर गया, मिलना है आपको जीरो। लेकिन यहाँ पर आपको एक ट्रिक अप्लाई करना है। क्या अप्लाई करना है, जब भी आपको कोई भी क्वेश्चन ना आए तो उस कंडीशन में आप ये करेंगे कि आप तो प्लेनर के बारे में पढ़े ही नहीं है, लेकिन शेपर पढ़े तो हैं, तो क्या करना है, एक शेपर वाला जो सारा टॉपिक है इसके बारे में जितने भी मेथड हैं वो सब आप प्लेनर में लिख दीजिएगा। हो जीरो के बजाय आपको एक या दो नंबर तो मिल ही जाएगा, जीरो के बजाय एक नंबर तो दो नंबर तो मिलेगा ही, तो ऐसा कीजिएगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा हो तो आप उसकी जगह किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। हम ये नहीं कहते हैं कि नंबर नहीं देंगे, हाँ एग्जाम में अगर वैसा रहेगा तो जीरो नंबर दे देगा, कहेगा पूरा गलत लिखा है, लेकिन अगर थोड़ा सा भी वो रहम दिल वाला होगा तो हो सकता है एक दो नंबर दे दे। तो आपका काम है लिखना, और कब लिखेंगे, लास्ट में, जब आपके जो क्वेश्चन आ रहे हों उसको पूरी तरह कंप्लीट कर लिए हों आप लोग, उसके बाद आप लोग इन सभी क्वेश्चन को करिएगा। जो नहीं आ रहे हों उसमें कुछ एक्स्ट्रा आप लोग लिखिए जो बना बना कर आप लोग लिखते हैं। ओके, तो ये आप लोग अप्लाई जरूर करिएगा अगर अच्छा नंबर पाना चाहते हैं तो। साथ ही साथ आपके जो भी फिगर वाले क्वेश्चन होते हैं, जहां पर आपको लगे कि इस टॉपिक में फिगर है, इस क्वेश्चन में फिगर बनाना अनिवार्य है, तो आप वहां पर फिगर भी जरूर बनाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मिलिंग मशीन क्या होती है, इसके विभिन्न पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, इसके टाइप भी लिखिए। तो देखिए मिलिंग मशीन के बारे में जरूर पढ़िएगा, पिछले साल इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, किन्हीं दस पार्टों का नाम भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो जितने भी प्रकार की मशीनें हैं, चाहे वो शेपर हो, चाहे प्लेनर हो, चाहे लेथ मशीन हो, चाहे मिलिंग मशीन हो, चाहे ड्रिलिंग मशीन हो, कोई भी मशीन हो, उसके जितने पार्ट्स हैं उसको आप लोग जरूर पढ़िएगा, क्योंकि जब आप पढ़ते हैं तो आपको धीरे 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 जब आप फिगर बनाते हैं तो ऑटोमेटिक आपको सभी मशीनों के पार्टों के नेम याद हो जाते हैं। तो आप लोग फिगर बना बना कर पढ़िए, अभी भी आपके पास टाइम है, आप अगर शुरू से भी पढ़ना करें स्टार्ट करेंगे तो भी आपका कंप्लीट हो सकता है।
ओके, तो आपका देखिए एग्जाम में पूछ लेता है किसी एक प्रकार के मिलिंग मशीन का वर्णन कीजिए, तो आप अप मिलिंग या डाउन मिलिंग के बारे में लिख सकते हैं, या डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है कि अप मिलिंग एवं डाउन मिलिंग को समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी भी मिलिंग मशीन के लिए सिंपल इंडेक्सिंग क्या है, इसे हम क्यों करते हैं, क्या मिलिंग मशीन पर हम लोग थ्रेड बना सकते हैं। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार भी हमने एकदम इसको very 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 most important question में रखा था और ये आपका पाँच नंबर में क्वेश्चन आया भी था। आप अपने सीनियर से पूछ सकते हैं, आप पिछले साल का पेपर उठा कर देख सकते हैं, वहाँ पर यह क्वेश्चन पूछा गया है। हमने बार बार बताया था यह क्वेश्चन आप लोग जरूर पढ़ कर जाइएगा और हंड्रेड परसेंट यह क्वेश्चन मैच भी हुआ था। ओके, इसके बाद आपको थोड़ा जानकारी देना चाहते हैं, जितने भी स्टूडेंट अभी तक हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए हैं वो गूगल प्ले स्टोर से जाकर हमारा ऐप डाउनलोड जरूर कर लें। ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम दे देंगे। वहाँ पर आपको मैराथन क्लासेस पढ़ाई गई हैं, मैराथन क्लासेस वहाँ पर चलाई गई हैं आपके ऑटोमोबाइल सब्जेक्ट की, आपके ऑटोमोबाइल सब्जेक्ट की, आपके आईएमईडी सब्जेक्ट की और आपके प्रोडक्शन मैनेजमेंट सब्जेक्ट की। तो तीन सब्जेक्ट के वहाँ पर मैराथन क्लासेस बता दी गई हैं, अपलोड हो चुकी हैं वीडियोस। आप लोग जाइए, डेली के जो आपके जेब के खर्च हैं उसके बराबर उसकी प्राइस रखी गई है। सोच लीजिए अगर आपका एक सब्जेक्ट में बैक आएगा तो आपको दो सौ देना पड़ेगा, साथ ही साथ आपका लास्ट ईयर है, बैक तो आना ही नहीं चाहिए। दो सौ ये हो जाएगा, प्लस साथ साथ आपका एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट होगा उसको आप लास्ट सेमेस्टर में देंगे, पता चले लास्ट सेमेस्टर में कोई सब्जेक्ट फंस जाए तो आपका मार्कशीट बेकार हो जाएगा। दूसरी बात, आप हैं Mechanical Engineering के स्टूडेंट तो प्राइवेट कंपनी में जाएंगे, परसेंटेज देखा ही जाएगा। सो अभी से तैयारी कीजिए, बहुत ही कम प्राइस में हमने मैराथन क्लास प्रोवाइड किया है। साथ ही साथ आपको वहाँ पर नोट्स भी देखने को मिलेंगे, तो आप लोग नोट्स को परचेज जरूर कर लीजिए। हमारे द्वारा बनाए गए जो नोट्स हैं एग्जाम के दो दिन पहले भी पढ़ेंगे तब भी आप आसानी से पास हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ब्रोचिंग एवं जो बोरिंग होते हैं उसके प्रिंसिपल, ब्रोचिंग मशीन एवं बोरिंग मशीन जो होते हैं इसके जो प्रिंसिपल हैं वो क्या हैं, इसको आपको टोटल समझाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है टिप्पणी लिखने वाला क्वेश्चन, तो बार बार आपसे टिप्पणी वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि वर्क होल्डिंग डिवाइसेस क्या होती हैं, इसको समझाइए, बोरिंग हेड और बोरिंग बार क्या होता है, आर बार एवं एडाप्टर क्या होता है, बॉन्ड एवं बोरिंग टूल से आप क्या समझते हैं। सो स्टूडेंट ये सब जो क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए, एक भी क्वेश्चन छोड़िएगा मत। और बात करें आपके मैराथन क्लास की, तो मैराथन क्लास हमने कुछ सब्जेक्ट के आपके हमने प्रोवाइड कर रखा है अपने ऑफिशियल ऐप AKC TECHNICAL CLASSES पे, तो आप लोग ऐप को डाउनलोड जरूर करें, अपनी पढ़ाई शुरू कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन के नंबर टेन की बात करें तो इसमें कह रहा है कि ड्रिलिंग मशीन का जो प्रिंसिपल होता है और इस या कितने टाइप का होता है, किसी एक प्रकार के ड्रिलिंग मशीन के बारे में भी आपको टोटल पढ़ना है। ड्रिलिंग मशीन क्या होता है, इसका क्या प्रिंसिपल होता है, यूजेज क्या होते हैं, किसी एक प्रकार का जो ड्रिलिंग मशीन है उसके बारे में आप लोग पढ़ाई ज़रूर करिएगा।
आप लोग मैंड्रेल के बारे में पढ़े होंगे। एक आपका होता है मैंड्रेल ड्रिलिंग मशीन पर होने वाली विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएँ कौन कौन सी हैं, क्या क्या ऑपरेशन इसमें हो सकते हैं, तो आप लोग इसको भी जरूर पढ़कर जाइएगा। ओके, अब यहाँ पर पूछा है किसी एक ड्रिलिंग मशीन को समझाइए, तो आप पढ़े हैं मैंड्रेल ड्रिलिंग मशीन, तो आप इसमें इसका आंसर लिख सकते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के, और आपको पाँच नंबर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अगला कह रहा है कि शेपर एवं प्लेनर मशीन को आपको फिगर सही समझाना है, तो आपसे हम फिर से कह रहे हैं कि फिगर जिस भी क्वेश्चन में रहे, जिस भी टॉपिक में रहे, आप लोग फिगर जरूर बनाइएगा, क्योंकि यह जो चैप्टर है, यह जो सब्जेक्ट है, यह काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आप फिगर बनाते हैं तो काफ़ी अच्छा नंबर आपका इस सब्जेक्ट में आएगा। अगला आपका कह रहा है कि क्लैंपिंग डिवाइसेस क्या होते हैं या जिग एवं फिक्चर्स में क्या अंतर है। पूछ सकता है क्लैंपिंग डिवाइसेस क्या होते हैं या जिग एवं फिक्सचर्स क्या होते हैं, इसके क्या क्या इंपॉर्टेंस हैं, इसके बारे में भी एग्जाम में क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार यह क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है कि ग्राइंडिंग मशीन, ग्राइंडिंग क्या होता है या कितने टाइप का होता है। इसमें स्पेशली जो आपका सेंट्रललेस ग्राइंडिंग होता है, यह क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट हुआ है। पिछले बार भी हमने बताया था, पीडीएफ प्रोवाइड किया था, तो लोगों को लोगों ने पढ़ा था और यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया था। आपसे बता दें इसका जो फिगर है आप उसको ज़रूर बनाइएगा। और ये जो हम आपको बता रहे हैं इसका जो है पीडीएफ है, इसका कोई भी कॉस्ट आपका नहीं है। आप लोग हमारे ऐप पर जाएंगे, फ्री स्टडी मटेरियल में सर्च करेंगे, फ्री स्टडी मटेरियल वाले प्लेलिस्ट में जाएंगे, ओपन करेंगे, वहाँ पर यह पीडीएफ जो है जो बताया जा रहा है आपको देखने को वहाँ पर मिलेगा। आप आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि कटिंग टूल क्या होता है, इसकी विशेषता है, हम इसके जो विभिन्न प्रकार के फैक्टर अफेक्ट करते हैं वो कौन कौन से हैं, तो इसके बारे में आप लोग ज़रूर पढ़िएगा। ठीक है, कभी कभी आपके एग्जाम में पूछता है कि जो आपके लुब्रिकेंट एवं कटिंग फ्लूइड होते हैं क्या होते हैं, इसके बारे में समझाना रहता है। कभी कभी अंतर भी आपसे पूछा जा सकता है। और विभिन्न प्रकार के आपके टेस्टिंग मेथड हैं, किसी भी मटेरियल के विभिन्न प्रकार के आपके टेस्टिंग मेथड हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो उसको भी यहाँ पर हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं अभी। तो बता दें आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है, पिछली बार देखिए एलबीएम के बारे में पूछा गया था, यूएसएम अल्ट्रासोनिक वाला है, इलेक्ट्रिक कंट्रोल वाला है, तो ये चार पांच हैं आप में, तो इसमें से आप तीन को विशेष तौर पर पढ़िएगा। पहला यूएसएम, ईसीएम और एलबीएम, इन्हीं तीनों से बार बार आपके क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। और एक बात और, मान लीजिए आप इन तीनों को पढ़ लिए, इन तीनों को पढ़ लिए, देखिए तीनों को पढ़िएगा ज़रूर, हम बता रहे हैं तीनों को पढ़िएगा ज़रूर। और पूछ लिया ईडीएम या पैम, तो आप कहेंगे भाई आ गया जीरो, तो सिंपल ट्रिक है, छोड़ के आओगे जीरो नंबर पाओगे, इससे अच्छा ईसीएम वाला ही कॉपी पेस्ट इसमें मार दो, ठीक, एलबीएम वाला ही मार दो, यूएसएम वाला कोई भी लिख दो, छोड़ना नहीं है, लिखना जरूर है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि लुब्रिकेशन मेथड, किसी भी मशीन के लिए जो लुब्रिकेशन मेथड होता है वो क्या होता है। नेक्स्ट कह रहा है कि लोकेशन का जो प्रिंसिपल है, यह क्वेश्चन पिछली बार आपके एग्जाम में पूछा गया था। और आपसे बता दें यह जो सब्जेक्ट है आपका Production Technology. जब आप अपने सिक्स्थ सेमेस्टर में आएंगे तब वहाँ पर आपको एक सब्जेक्ट मिलेगा टूल इंजीनियरिंग के नाम से। टूल इंजीनियरिंग के नाम से एक सब्जेक्ट मिलेगा, वही उसमें भी जान लीजिए इसका पूरा सिलेबस वही है। तो आप Production Technology अगर अच्छे से पढ़े रहेंगे तो वहाँ पर बहुत ही हेल्प होगा आप सभी स्टूडेंट के लिए, ठीक है। वहाँ पर लोकेशन का आप थ्री टू वन प्रिंसिपल पढ़ेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये सब आपको हम पढ़ाएंगे। आपका जब सेमेस्टर अगला आएगा, जब सब्जेक्ट आएगा तो आपको हम सब कुछ बताते हुए चलेंगे। सो स्टूडेंट, ये था आपका Production Technology का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। या जो पीडीएफ है हमारे ऑफिशियल ऐप पर फ्री में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, हम अपलोड कर देंगे। तो आप लोग गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऑफिशियल ऐप डाउनलोड जरूर करें। Thank you.